कि नमस्ते दोस्तों मैं हूँ शर्मीला और शर्मीलास कीचेन में आप सबको बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं दोजा बनाने का रेसिपी शियर करूंगी दोजा एक फ्यूशन डीश है जिसके बेस में रहता है दोजा और दोजा के ऊपर में रहता है पीजा का टॉपिंग दोजा साउथ इंडिया का ट्रेडिशनल खाने में सबसे पॉपुलर डीश है और पीजा भी हम प्यार से खाते है जो इताली से आया है तो अपका दो पसंद का चीजे अगर एक साथ मिले तो खाने का मज़ा दुगूना हो जाता है ये डीश बहुत स्वादिश बनता है पी ऑले से पोस्ट कर चुकी हूँ इसका वीडियो देखने के लिए आप स्कृइन के उपर राइस साइट में क्लिक करें दो इन इस है मेरा दोसा बैटर तयार यह बैटर बनने के बाद ही इसमें नमक एट करें चमचे से इसको थोड़ा सा अच्छे से मिक्स करें तो देखिए यह बैटर बहुत गाड़ा है इसके हापकप जैसे पानी अट करें इसके कंसेस्टेंसी के ऊपर डिपेंड करके एक कप तक भी डा वाइन लाग सकता है तो अभी इसको अच्छे से मिक्स करें सक का 10 पोरिंग कसी स्टेंसी होना चाहिए मतलब अब जब पैन में डालो गये वह अच्छे से गिनना चाहिए चैनि अब यो को डेडि कर लेना है याप रुकास मन त्युकूbs में नौन्स्टिक टावा क्झमाल कर्दी, जिससे दोसा बहुत बनता हैstem Yes, बनाते हैं तावा को पहले गरम कर लेना है कि नहीं तो बैटर को अच्छे से फैला नहीं पाएंगे और अच्छा दोसा नहीं बनेगा अभी एक अलू के टुक्रे को तेल में डुबाएए और उसी से पैन को तेल लगा के चिकना कर लीजिए अब अलू के बदले में प्याज के टुक्रे नहीं तो बेंगन का स्टेम भी यूज कर सकते हैं नहीं तो ब्राश भी यूज कर सकते हैं अभी तवा मेरा बिल्कुल तेयार है अभी देर बड़ा चम्मच दोसा का बैटर डाले चम्मच के बैक साइट से धीरे धीरे गोल गोल घुमाएं और पूरा पैन में ऐसे फैलाते रहिए ज्यादा प्रेशर से इसको मत घुमाएं नहीं तो दोसा फट जाएगा जितना पत्र सब्सक्राइब बैटर से यह कितना बड़ा दोसा बन गया है और चीज देखिए पैन से दोसा अलग होने लगा है क्यूंकि यह नॉन स्टिक पैन है इसमें दोसा जल्दी पकता है फ्लीम अभी लोग हीट पे रखे तो जल्दी जल्दी एक छोटा चम्मच बटर डाले और चोटा चम्मच पीजा सॉस डाले अच्छे से चारो तरफ फैला दे बटर दोसा की छेट से नीचे चला जाएगा और दोसा को गुरिस करेगा पीजा सॉस का रेसेपी भी मेरे चैनल में देख सकते है उसका लिंक भी मैं एंट स्प्रीन में शियर कर दूंगी अभी और शिमला मीच भी डाले चम्मच से अच्छे से मिला ले और धोसा के ऊपर चारो तरफ फैला दे आपके पसंद के अनुसार कोई भी दूसरा सबसी डाल सकते है जो पीजा टॉपिंग में जाता है चिकन और पनिट भी आप एट कर सकते हैं उपर से ग्रेट करें मोजारेला चीज बहुत सारे धोसा को एकदम कवर कर देना है गैस एकदम लो हीट पे रखे कुछ देन में यह मेल्ट हो जाएगा अभी यह तैयार हो गया है पीजा जैसे स्लाइस में काटे और ऊपर थोड़ा चीली फ्लेक्स और मिक्स्ट पीजा सीजनिंग स्प्रिंकल करके सर्व करें देखिए इसका स्लाइस कितना टेंटिंग लग रहा है आपको यह दोस्दा का रिसेपी ज़रूर ट्राइक काना चाहिए अपको मेरे यह रिसीपी अगर अच्छा लगे तो जरूर ट्राई करें और घर में टेस्टी दोजा का आनद पाईे आपको यह रिसीपी अगर समझने में थोड़ा सा भी तकलीफ हो तो ज़रूर कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट क झाल झाल